हेलो दोस्तों, बेलकाम बैक टॉपर न्यू वीडियो, आज हम बात करेंगे एहमदाबाद में गुमने लग दस सबसे खुबसरों जगों के बारे में तो मैं हूं गुलसान और आप देखरें ट्रिवेल सेंट जली सुरू करते हैं नमबर टेन में आता मनेक चौक, मनेक चौक का नाम बाबा मनेकनाथ के नाम पर परा है मनेक चौक सुबह में सबजी मंडी के रूप में काम करती है, दोपहर में यहां सोना चांदी का बजार लगता है और आपको यह एक रंगीन एस्ट्रीट फूट मार्केट में बदल जाती है यह एक ऐसी फूट एस्ट्रीट है जो देर रात तक खुली रहती है यहां आपको भाजी पाव, डोसा, टैक्टिकल लोकल सेंट्वीच और अलग-अलग लोकल बेंजन मिलेंगे जो की देर रात में भी खाने के सोकिन लोगों के लिए एक हब है तो आप मनेक चौक एनी टाइम जा सकते हैं बट अगर आप एस्ट्रीट फूट का मज़ा लेना चाहते हैं तो रात को जा सकते हैं नमबर नाइन, सिद्धी सायद मोस्क्यू सिद्धी सायद मोस्क्यू 1572 से 1573 AD में बनाया गया था ये मोस्क्यू सिद्धी सायद ने बनवाई थी और यह धनुसा कारा स्टाइल में बनी हुई है और इसमें जियोमेट्रिकल डिजाइन के साथ साथ आपस में जूरे पेरों और पतियों के डिजाइन भी उपकेरे गए हैं सिद्धी सायद मोस्क्यू डेली सुबद 6 बजे से रात के 9.45 तक खुला रहता है और यहां जाने का कोई इंट्रिफ्वी नहीं है इंडिया की सबसे अच्छी टेक्स्टाइल मुजियम समें से एक है इसका कलेक्शन भारतिय बस्तर का बहुती कंप्रेहेंसिव और अच्छा माना जाता है मुजियम के स्थापना में गौटम सारा भाई और उनकी बहन गीरा सारा भाई ने की थी अहमदाबाद उस समय एक फ्लोराइजिंग कप्रा इंडस्ट्री का सेंटर था मुजियम में आपको 15 सताबदी से लेकर 20 सताबदी तक के हाथ सर निर्मित या ओधियोगी ग्रूप से उत्पादित बस्तर देखने को मिलेंगे मुजियम में रेगलर टूर्स भी कंडक्ट किये जाते हैं जहां विजिटर्स को कप्रों की हिस्ट्री और इंपोर्टेंस के बारे में बताया जाता है केलको टेक्स्टाल मुजियम संडेक छोर कर सुबह सारे 10 बजे से दोपार के सारे 12 बजे तक और फिर दोपार के 3 बजे से साम के 5 बजे तक खुला रहता है जगनाथ टेंपल अहमदाबाद की जमलपूर में इस्थित है और यह टेंपल हिंदु भगमान जगनाथ को समर्पित है यह टेंपल अपने एनुवल राथ यात्रा के लिए फेमस है जो कि पूरी और कोलकाता के बाद इंडिया का तिसरा सबसे बर राथ यात्रा ले घना जंगल था जो सावर मती रिवर की किनारे बचा था जगनाथ टेंपल सुबह सारी चार बज़े से दोपार के एक बज़े तक और फिर दोपार के तीन बज़े से रात के नौव बज़े तक भागतों के लिए खुले रहते हैं नमबर शुक्ष कंबला नहरू जू ज पितिया जू लगवग 117 एकर्स में फैला हुआ है जू का मुख उदेष संकट ग्रस्ट प्रजातियों की प्रजैनन और उन्हें बिलुप्त होने से बचाना है यहां पर आपको कई तरह के जानवर देखने को मिलेंगे जैसे की ऐसी आर्टिक लायन्स रोयल बंगाल टाइ भी है जहां आप तितलियों की सुन्दरता का आनंद ले सकते हैं कामला नेहरुजू मंडेक छोड़कर सुबह 10 बजे से सामके 6 बजे तक खुला रहता है नमबर 5 कौनकरिया लेक कौनकरिया लेक हैमदाबाद के सौट इस्टरन पार्ट में इस्थित है और गुजराद का सकेंड लार्जेस लेक है लेक के आस पास एक ब्यूटिफुल लेक फोरेंट डेवलक किया गया है जिसमें बहुत सारे पब्लिक एट्रेक्शन है जैसे की प्रेंट इस्टी टेटर वैलून राइड वाटर राइड बाटर पार्क फुट अस्टॉल्स और इंटर्टेन्वेंट फैसलिटीज कंकरिया लेक मंडेक छोरकर सुबह नो बजे से सामके पाच बजे तक और फिर सामके छे बजे से रात के नो बजे तक खुला रहता है नम इसकी खास बात यह है कि इसमें पाच मंजले हैं इसका निर्मान 1498 में में हुआ था और यह गुजरात के सबसे सुंदर और संदार अश्टेप बिल्स में से एक माना जाता है इसकी खास बात यह है कि इसमें पाच मंजले हैं और हर एक मंजल पर आपको बहतरी ना कासी देखने को मिलेगी यह स्टेप बेल ना सिर्फ पानी के एक स्रोत के रूप में काम करता था बलकि यह एक ऐसी जगह थी जहां लोग गर्मी से बचने के लिए अराम करते थे नमबर टू भदर फोट भदर फोट एक प्राचीन दुर्ग है जो आमद साहद वारा 1411 में बनाया गया था इस फोट का नाम भदर काली टेंपल के नाम पर परा है इस फोट की खास बात यह है कि यहां की रोयल प्लेसेज, मोस्क्यू, गेट्स बहुती सुंदर तरह से तरासे गये हैं ब्रिटीश सासन के दोरान भदर फोट को जेल में बदल दिया गया था ब्रिटीश ने इस फोट के स्टेटिजी के इंपोर्टेंट को पहचाना और इसे अपने एड्मिनिस्टेटिव और कंट्रोल नीड्स के लिए यूज किया और नमबर बन में आता है सावरमती आसरम सावरमती आसरम भारत के सोतंतरा संगराम के महत्वपूर्ण केंदर में से एक है इस आसरम का निर्मान महात्मा गांधी ने किया था और यह उनके बिचारों और आदर्सों का परतीक है आसरम के स्थापना 1915 में कोच रहब एरिया में हुई थी लेकिन बाद में 1917 में इसे सावरमती के किनारे सिप्ट कर दिया गया गांधी जी ने यहाँ पर अनेक परकार के समाजिक और आज नीदिक परियोग किये हैं यह आसरम उनके और उनके अनुई आयों का निवास अस्थल भी था सावरमती आसरम एक म्यूजियम के रूप में काम करता है जहाँ पर गांधी जी के जीवन और उनके सिधानतों को दर्साय गया है आसरम का मुखाकरसन हरिदय कुंजे जो गांधी जी का अपना घर था यहाँ पर आप उनके जीवन से जूरी बस्तुएं और चितरों को देख सकते हैं जिसमें गांधी जी के लिखे हुए ग्रंथों और उनसे संबंधित साहित उपलब्द हैं अगर आप सुरत में घुमने लाइक दा सब से खूब से खूब दिभी जगों के में जाना चाहते हैं तो लेफ्ट वीडियो पर क्लिक कीजिए और अगर आप दिल्ले में घुमने लाइक, दैस सबसे खुब सेरे जगों के बारे में जाना चाहते हैं, तो राइट वीडियो पर क्लिक कीजिए, मैं में लुगा वही, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, तो एक लाइक, एक कोमेंट, और एक सबस्क्राइब करके अ मैं प्यार जरूर दें